आज हम आपकी सामने लाने जा रहे हैं 14 अगस्त की रात का वो सच जिसे हर भारतिय जानना जाहेगा वो रात जिसने हिंदुस्तान का इतिहास, भुगोल, भविश्य और सोच को बदल दिया वो रात थी आजार्दी की रात दिल्ली में 14 अगस्त की शाम से ही जोरदार बारिस हो रही थी रात 9 बचते बचते राय सिना हिल्स पर करीब 5 लाख लोगों का हुजूम जमा हुआ था बारिश अब भी चारी थी रात को करीब 10 बचे सरदार पटेल जवाहरलाल नहरू, डॉक्टर राजेंदर पशाद और माउंट बेटन वाइश्रोय हाउस पहुचे 14 अगस्त 1947 की रात 12 बचने में कुछ ही मिनिट बाकी थे तब पंडिक जवाहरलाल नहरू ने दो लाइने कहकर अपना प्रवचन शुरू किया At the stroke of the midnight hours, when the world slept, इंडिया will be awake to life and freedom चंद ही मिन्टों में 12 बजे और 15 अगस्त का ये दिन भारत के लिए खुशिया लेकर आया 190 सालों बाद ब्रिटिश हुकुमत से देश स्वतंत्र हुआ था लेकिन इन खुशियों के साथ उतना ही गम था क्योंकि भारत ने अपना 3,46,737 स्क्वेर किलोमीटर का पूरा विस्तार और करीब 8,15,000 लोग एक ही रात में गवा दिये थे देश दो टुकडों में विवाचित हुआ था हिंदूस्तान और पाकिस्तान हिंदूस्तान यूही आजाद नहीं हुआ 15 अगस्त के बहुत पहले ही ब्रिटिश हुकुमत का अंध शुरू हो गया था महात्मा गांधी के जनांदोलन से देश में नई क्रांति की शुरूआत हुई थी तो एक और सुबास चंद्रबोज की आजाध हिंद फोज ने अंग्रेजों का जीना दुश्वार कर रखा था उपर से दूसरे विश्वयुत के बाद ब्रिटिस सरकार में उतना दम भी नहीं था कि वो हिंदुस्तान पर अपसासन चला सके इसलिए माउंट बेटन को भारत का आखरी वाइसरोय बनाय गया था ताकि डेश को आधिकारिक तरीके से स्वतंतरता दी जा सके अंग्रेजों ने भारत को शुरुआत में 3 जून 1948 के दिन स्वतंतर गोशित करने का नीड़े लिया था लेकिन मौम्मद अली जिहा ने पाकिस्तान नामक अलग मुल्क बनाने की ठान ली थी जिसके चलते डेश में कई जगा पर सांप्रदाइक हिंसास शुरू हो गई बिगरती परिस्तित को देख अंग्रेज भारत को हो सके इतना जल्दी स्वतंतर राष्ट गोशित कर देना चाहते थे क्योंकि अंग्रेजों को भी भारत को आखिरकार एक टुगड़े में नहीं लेकिन दो टुगड़े में विबाजित करना था स्वतंतरता के लिए दिन 15 अगस्त ही क्यों चुना गया तो इसमें ऐसा है कि सिर्फ हम भारतिय ही शुप और अशुप में नहीं मानते थे बलकि अंग्रेज भी उतना ही मानते थे मांत बैटन मानता था कि 15 अगस्त का दिन शुप है क्योंकि 15 अगस्त 1945 के दिन ही जापान ने शर्णा गति स्विकारी थी और इसके ऑफिसल साइन 2 सप्टेंबर को हुए थे इसलिए बैटन के अनुसार 15 अगस्त का दिन मित्र राष्टों के लिए शुप था तो फिर रात 12 बजे के वक्त को ही क्यों तै किया गया तो इसके लिए भारतिय जोट्सियों का मानना था कि वो वक्त देश की स्वतंत्रता के लिए शुप है तए किया गया था कि पंडित नहरू को अपनी स्पीच रात बारा बजे से पहले ही समाप्त कर देनी है और रात बारा बजे स्चंखनात के साथ भारतिय लोगतंत्र की शुरुआत होगी ठीक वैसा ही हुआ 15 अगस की सुबह आठ बचकर 30 मिनिट पर पंडित नहरू और उनके कैबिनेट ने पद और गोपनियता की शपत ली रात की लगतार बारिज के बाद सुबह आस्मान बिलकुल साफ था लोग बेसबरी से इंतिजार कर रहे थे आजाद भारत के तीरंगे को लहराते हुए अपनी आखों से देखने का देश के तीरंगे को सबसे पहले जवाहरलाल नहिरू ने रात को बारा बजे ही पार्लामेंट सेंटर हॉल में लहराया था और दूसरी बार सुबह आठ बज कर तीस मिनिट पर भव्वे राष्ट द्वज को जनता के सामने ब्रिटिश राष्ट द्वज को उतार कर लहराया गया देश वास्यों की आखों में खूसी के आसु थे आजादी के बाद 15 अगस्त के दिन ही एक साथ अंग्रेजों ने देश को नहीं छोड़ा आजाद भारत के कुछ आला अफसर भी कुछ समय तक अंग्रेज ही रहे 1500 ब्रिटिस सैनिकों की पहली टीम 17 अगस्त 1947 के दिन अपने देश रवाना हुई तो आखरी टीम 27 अगस्त 1948 के दिन निकली दोस्तो ताजूप की बात ये के लुटेरे अंग्रेज हमारे देश के अतिती बन के आये हो उस तरह से उन्हें बिदा किया गया उनकी आखरी फौज ने जब मुंबई के बंदरगाह से बिदाई ली तब जोज पंचम को बिदाई देने वाला गीत बेंट बाजा के साथ बजाया गया आजादी से 190 साल पहले भी अमीर चंद और मिर जाफर ने रोबर्ट क्लाइन का ऐसे ही सम्मान के साथ स्वागत किया था और फिर क्या हुआ प्लासी का युद्ध और 190 साल की परतंतरता फिर भी हम भारतिय नहीं सुत्रे अतिथी देव भव के सुत्र को हमने आज भी नहीं छोड़ा फिर वो अतिथी वाकई देव दुल्य हो या हमें लूटने आया हो दोस्तो आज के लिए इतना ही और देश की इस स्वतंतरता की कहानी को ज्यादा से ज्यादा सेर करने की आपकी जिम्मेदारी है